Hello friends, Vandana kitchen recipe में आज हम लेकर आए हैं महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस रेसिपी मिसल पाव। इस रेसिपी को आप मेरे बताए गए स्टेप्स को फॉलो करके बनाएंगे तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। रेसिपी शुरू करने से पहले जो भी फ्रेंड्स मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम एक स्पेशल ग्रेवी बना लेंगे, तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने गैस पे तवा रख दिया है और उसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून ऑयल। यहाँ पे मैंने सूखे नारियल के स्लाइस करके लिए हुए हैं। अब हम इसे भून लेंगे। इसे तब तक भून लेंगे जब तक कि ये लाइट ब्राउन नहीं हो जाता। ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल लाइट ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम छः से सात लहसुन की कलियाँ और अदरक को भी लाइट ब्राउन कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है हमें, बस हल्का सा लाइट ब्राउन कर लेना है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम इस पे डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज मैंने यहाँ पे कट करके लिए हैं। ऑयल डाल देंगे दो चम्मच और प्याज को हम अब भून लेंगे। इसे तब तक भून लेंगे जब तक कि ये ब्राउन नहीं हो जाता। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है मैंने। अब प्याज और टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज टमाटर अच्छे से भुन चुका है, टमाटर भी अच्छे से गल चुका है। अब हमने जो नारियल और अदरक लहसुन भून के रखे हैं उसका पेस्ट बना लेंगे। आप चाहे तो एक साथ ही सारे मसाला पीस सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे अलग-अलग पीसूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बारीक पीस लेना है हमें ये। अब हम प्याज टमाटर कड़ी पत्ता डालकर इसे भी अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। गैस पे मैंने पैन रख दिया है। एक गिलास पानी डाल देंगे हम इसमें, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। जो मड बीन्स होते हैं, जिसे स्प्राउट भी बोला जाता है, उसे हम उबाल लेंगे। उन्हें रात भर पानी में भिगोकर एक गीले कपड़े में बांध कर रखना होता है बारह घंटे के लिए। हल्दी पाउडर डालेंगे हम। ये देखिए इस तरीके से बन जाते हैं। फिर ये इनको हम उबाल लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे हम उबाल लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये उबल चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है और तीन चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच डालेंगे राई, आधा चम्मच जीरा। जो हमने पेस्ट बना के रखा हुआ है नारियल अदरक लहसुन का, वो डालेंगे हम इसमें। इसे अच्छे से भून लेंगे हम। नारियल और अदरक लहसुन अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, प्याज टमाटर का पेस्ट डालेंगे हम इसमें। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले को लगातार चलाते रहना है ताकि वो नीचे ना लगे, इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला अच्छे से भुन चुका है। सूखे मसाले डाल लेंगे अब हम इसमें। धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, गरम मसाला डालेंगे एक चम्मच, जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, रेड चिली पाउडर डालेंगे। यहाँ पे मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसे। होममेड गरम मसाला डालूँगी अब मैं इसमें एक चम्मच। अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। आधी कटोरी हम इसमें डालेंगे पानी और अच्छे से भून लेंगे हम इसे। इसके ऊपर आप एक मिनट तक ढक्कन रख दें ताकि ऊपर मसाला उड़े ना। ये देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुका है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया इसके ऊपर ऑयल आ चुका है। बहुत ही बढ़िया अब इसमें से खुशबू आ रही है। अब जो स्प्राउट हमने उबाल के रखे हैं वो इसमें डाल देंगे हम। इसमें रसा हमें थोड़ा सा ज़्यादा बनाना होता है तो आप इसमें अपने हिसाब से पानी ऐड करें। ये देखिए फ्रेंड्स, अब 10 से 15 मिनट तक इसे अच्छे से उबाल लें। नमक डालेंगे हम स्वाद अनुसार। हमने स्प्राउट को उबालते समय भी नमक डाला हुआ था, तो आप अपने स्वाद अनुसार डालें।
ये देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया इसमें उबाल आ चुका है। धनिया डालेंगे अब हम इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया मिसळ का ये रसा बनकर तैयार है। बहुत ही बढ़िया इसमें कलर आया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें सर्व करना रहता है। पाव रखेंगे हम, मिसळ डाल दी है मैंने। अब हम इसमें डाल देंगे नमकीन। कोई सी भी आपके पास सेव या फिर पपड़ी, इस तरीके से ये डालना है।
पाँच सौ नोट तो नहीं।
प्याज डालेंगे, धनिया डालेंगे और ऊपर से डालेंगे तरी, जिसे कट भी बोला जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया महाराष्ट्रन स्टाइल में मिसळ पाव बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।